रशियन टाइम्स से चली आ रही है। कंगारू कोर्ट असल में उस कोर्ट को कहा जाता है जिसमें कोर्ट पहले खुद से ही डिसाइड कर लेती है कि फैसला क्या देना है। बोले कोर्ट का ही तो काम है सर डिसाइड करना। पूर्व धारणाओं से यह डिसाइड कर लिया जाता है कि फैसला तो यही दिया जाएगा, अब तुमको जो दलील देनी है वो दे लो। कुछ उस प्रकार की व्यवस्था को कंगारू कोर्ट के नाम से फ्रेजल वर्ब के रूप में यूज किया जाता है, है ना। जैसे किसी को कहा जाता है ना, फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है एक तरह से दोहा या लोकोक्ति की तरह से इस शब्द को उपयोग में लिया जाता है, यानी कि अपने एजेंडा से डिसाइड कर लिया जाना कि हाँ भाई यही व्यक्ति दोषी है, अब तुमको जो देना है एविडेंस दे लो। उदाहरण के लिए रमन्ना साहब की इस बात को समझने के लिए थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड भी समझा देता हूं। देखो क्या है, आप लोगों ने बहुत सी चीजों को इन दिनों नोटिस किया होगा। असल में जो हमारी न्यायपालिका है ना, उस न्यायपालिका का काम है डिबेट को सुनना और निर्णय देना। आपने लेकिन इन दिनों क्या देखा होगा, अगर आपने नोटिस किया हो तो आपने देखा होगा न्यूज चैनल्स जितने भी इंडिया के अंदर हाई टीआरपी और व्यूअरशिप और के लिए चल रहे हैं, उनके साथ क्या होता है, उनके साथ में जो एंकर है वो तो जज साहब बन के बैठते हैं, जो कि अपने आप को कहते हैं कि मैं तो यहां पर मध्यस्थता कर रहा हूं, और पक्ष और विपक्ष के अंदर लोग बिठा दिए जाते हैं जो किसी एक मुद्दे के ऊपर अपनी राय और अपोजिशन की राय रख रहे होते हैं। इन दोनों की रायों को सुनकर के जनता सामने दर्शक बन के बैठी है, एंकर जज साहब बन के बैठा है। ऑब्वियस सी बात है, डिबेट में कोई एक जीतता हुआ दिखेगा, एक हारता हुआ दिखेगा, और उसके आधार पर बिल्कुल जो विद्यार्थी लिख रहे हैं कि मीडिया वाले जो हैं वो पकड़ के मुर्गे लड़ाते हैं, एग्जैक्टली ऐसा ही रमन्ना साहब भी मानते हैं कि बोले ये लोग बैठकर अपने मीडिया हाउसेज में डिसाइड करवा देते हैं कि क्या चलना है और किस प्रकार से निर्णय होना है। उदाहरण के लिए आप सुशांत सिंह मर्डर केस का मामला देख लो, उसके अंदर रिया चक्रवर्ती के ऊपर जिस प्रकार से फुटेज कवरेज हुआ, लग रहा था कि देश में और कोई घटना ही नहीं हो रही है, ना बेरोजगारी कोई मुद्दा है, ना किसान की हत्या कोई मुद्दा है, ना कोई भी महंगाई का कोई मुद्दा, कुछ नहीं है, केवल रिया चक्रवर्ती है। एग्जैक्टली ऐसे ही जब शाहरुख खान का बेटा आर्यन ड्रग्स के केस में गिरफ्तार हुआ तो इतने बड़े देश के अंदर जो कुछ ही समय के अंदर यानी मुश्किल से 2025 के अंदर दुनिया की लार्जेस्ट जनसंख्या वाला देश बन जाएगा, उस देश के main prime prime time media के ऊपर एक ही खबर कई दिनों तक चल रही है। सोचकर देखो, इतने बड़े देश में कोई और न्यूज ही नहीं है, ये कितना बड़ा दुर्भाग्य है। इस बात के ऊपर इन्होंने ध्यान आकर्षित कराया। इन्होंने कहा कि जो ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है ना, इसकी क्रेडिबिलिटी लगभग समाप्ति की तरफ है। प्रिंट मीडिया के पास फिर भी थोड़ी बहुत क्रेडिबिलिटी बची है, जो व्यूअरशिप के लिए काम नहीं करती, बल्कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है ये केवल और केवल सेंसेशनलिज्म के लिए काम कर रही है कि कोई भी सनसनी बन जाए, कोई भी ब्रेकिंग न्यूज बन जाए, उस ब्रेकिंग न्यूज को सुनाकर व्यूअरशिप, टीआरपी और एडवर्टाइजमेंट कमा के अपना बिजनेस चलाएं। यानी कि ये किसी बात के अंदर बात ढूंढने की कोशिश करते हैं, मूल मुद्दे से भटक करके काम करते हैं। ये सीजेआई का आरोप है। ये बहुत बड़ी बात है जो सीजेआई ने यहां पर कही है। अब देखिए, इन्होंने कही है इसलिए हम लोग पढ़ें ये जरूरी नहीं है। इनकी बात को आपको एज ए आंसर प्रिपेयर करके अपने साथ रखना है। कुछ पॉइंट्स अपने पास रखने हैं, जैसे कि कंगारू कोर्ट जो कि इन्होंने कहा, यानी कि इन्होंने बाकायदा ये एक लॉ यूनिवर्सिटी के अंदर बोल रहे थे, वहां पर इन्होंने ये भी कहा कि जजेस जो हैं, अच्छा आप एक बात और देखो, होता क्या है, जैसे ना देश के अंदर आपको यदि याद हो, अयोध्या मामले का जब वर्डिक्ट आने वाला था, उससे पहले ही टीवी के अंदर इतनी ज्यादा डिबेट और बहस हो चुकी थी कि यदि कुछ ऐसा फैसला आ जाता जो कि मीडिया ने जो माहौल बनाया था उसके अनुसार ना होता, तो हो सकता है कि लोग न्यायपालिका के अपोजिट जाके खड़े हो जाते। समझिए आप इस समय पर दिक्कत क्या आ रही है, और आप सोचो कि मीडिया कितनी ज्यादा प्रभावी हो रखी है। कुछ दिनों पहले अगर आपको याद हो तो सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस बाहर निकल करके मीडिया के सामने आकर के अपनी शिकायतें रख दिए। यानी जजेस के दिमाग पर मीडिया का कितना प्रभाव है, इससे अंदाजा आप लगाकर देख लो, है ना। ये अगर किसी को घटना ध्यान आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि जजेस जो हैं वो खुद बाहर आके मीडिया के सामने मीडिया ब्रीफिंग कर दिए और अपनी बातें बता दिए। जबकि जजेस जो है ना वो देश के अंदर जो तीन सबसे बड़ी शक्तियां हैं ना, कार्यपालिका, न्यायपालिका, उनमें से न्यायपालिका जो है वो उस स्तर की चीज है, इनको किसी के सामने जाने या किसी की फेवर लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, तो ये जो बातें हैं ना आपको समझनी होंगी। जजेस मे not react immediately, Ramana ji ने कहा कि भाई जो जज लोग हैं वो तुरंत रिएक्ट ना करें, उन्हें प्रॉपर तरीके से please do not mistake it to be weakness और helplessness when liberties are exercised responsibly within their domain, there will be no necessity of placing reasonable or proportionate external restrictions. ये जो ये देखो आप बोलते हुए सुन लीजिए इनको भी।
New media tools have enormous amplifying ability, but appears to be incapable of distinguishing between the right and the wrong, the good and the bad, and the real and the fake. Media bias cannot be a guiding factor in deciding cases. Of late, we see.